Welcome to channel knowledge of pharmacy. Methoxsalen and amino benzoic acid ointment और लोशन का आज हम रिव्यू करते हैं। तो ब्रांड नेम की बात करें तो Melanocyl Melanocyl ointment lotion, Melwin, Octamap कुछ ब्रांड नेम है जो भी सरलता से आपको मिल जाए आप ले सकते हैं। वहीं इसके mechanism of action की बात करते हैं या वर्क की बात करते हैं तो two combination of medicine methoxsalen and amino benzoic acid. तो मेथॉक्सिलेन एक ऑर्गेनिक कंपाउंड है, use ultraviolet A irradiation work decreasing number of cell skin, skin make and regulate overgrowth skin cell. तो एंड जो अमीनो बेंजोइक एसिड है ये एसिड प्रिवेंट करता है sunburn, sunburn, sunburn and premature ageing of the skin. तो इस तरीके से अपना कार्य करते हैं। वहीं इसके यूजेज को देख लेते हैं कि डॉक्टर कहाँ पे इसको प्रयोग में लेते हैं। तो vitiligo, vitiligo एक जो है vitiligo में प्रयोग में लिया जाता है, यानी सफ़ेद दाग में। इसमें क्या होता है, स्किन पर सफ़ेद धब्बे या दाग पड़ जाते हैं और जो है वो एरिया सुन्न हो जाता है, तो उसमें डॉक्टर इसको प्रयोग में लेते हैं। या सोराइसिस में लेते हैं। सोराइसिस में क्या होता है, इन्फ्लामेशन होता है, इचिंग होता है, यानी खजुली होती है और सूजन होता है और रेडनेस होता है और वो स्किन जो है मोटी हो जाती है और वो जो है इतनी मोटी हो जाती है और उसमें एक जो है ड्राई यानी जो है रूसी निकलती है, तो उसमें इसको प्रयोग में लिया जाता है। डॉक्टर इसको प्रयोग में लेते हैं या प्रिस्क्रिप्शन जो है ये प्रिस्क्राइब करते हैं। तो ये तो इसके उपयोग के बात हुई। अब कुछ देख लेते हैं इसके side effect की। तो एरिथीमिया यानी स्किन में रेडनेस हो सकता है इसको प्रयोग करने पर, या इचिंग खुजली हो सकती है। तो ये जो है इसके कुछ side effect हैं। वहीं अगर contraindication की बात कर लें तो जो है फोटोसेंसिटिविटी हो यानी संवेदनशीलता हो, या फोटो, फोटोडर्मोटाइटिस यानी पीड़ित रोगी से कंट्राइंडिकेशन, कंट्राइंडिकेटेड है, या प्रेग्नेंट वुमेन है, या हिस्ट्री ऑफ मेलानोमा हो, तो उनके लिए ये कंट्राइंडिकेटेड है। वहीं precaution की बात कर लें तो ब्लिस्टिंग अल्सरेशन या जो है जिनकी स्किन पे अल्सरेशन हो या ब्लिस्टिंग हो, या कॉर्टिकोस्टेरॉइड मेडिसिन का जो है प्रयोग कर रहे हो, या मेडिसिन अबे ऑफ चिल्ड्रन, ये बच्चों से दूर रखना चाहिए। छः मंथ जो है continuously treatment is not improvement at least discontinue medicine. अगर छः मंथ में रिजल्ट नहीं मिलता है तो इसको रोक देना चाहिए। Use advice supervision of doctor या सुपरविजन ऑफ डॉक्टर के जो है एक फिजिशियन के प्रिस्क्रिप्शन पर भी इसको प्रयोग में लेना चाहिए, उनके सुपरविजन में लेना चाहिए। और जो 12 साल से 12 वर्ष से कम के बच्चे हों उनको जो है ये नहीं जो है जो है देना है। और जो है रोगी नहीं लगाना है, जो रोगी हो किडनी या लीवर की डिजीज़ हो वो भी डॉक्टर से जो है संपर्क कर ले। तो ये जो है कुछ इसके प्रिकॉशन की बात हुई। अब बात हम कर लेते हैं कि जो है ये जो है डोज की। तो डोज की बात करते हैं तो before applying wash patches soap and water, इसको अप्लाई करने से पहले जो है उस जगह को साबुन से और साफ पानी से धो लेना चाहिए, धो लेना चाहिए। उसके बाद सुखा लेना चाहिए। फिर इसको पहली बात तो अप्लाई टू टॉपिकल स्किन, यानी स्किन पर बाहर ही अप्लाई करना है, टॉपिकल बाहरी अप्लाई के लिए ये है। और स्किन को धोकर लगाने से पहले साबुन से धो के सुखा लेना चाहिए। अप्लाइड अल्टरनेटिव डे ओनली, मतलब अल्टरनेटिव डे डे ओनली जैसा आपके डॉक्टर कहते हैं वैसे ही अप्लाई करना है। और अप्लाई करने से पहले दिन आपको एक दो मिनट जो भी या पंद्रह मिनट जो है पंद्रह मिनट धूप में जो है बैठना है। और जो है और भी बढ़ा सकते हैं, पंद्रह से तीस भी कर सकते हैं। तो धूप में ये बैठना है। और जब आप इसको प्रयोग में ले रहे हो तो खट्टे खट्टे फल का यूज नहीं करना, जैसे नींबू, संतरा, अंजीर, गा, गाजर का प्रयोग नहीं करना है। ओके थैंक्स. आप चाहें तो स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।